आज प्रधानमंत्री जी ने एक मिशन लॉन्च किया तो सभी के मन में यह प्रश्न आ रहा है कि आयुष्मान भारत डिजिटल स्वास्थ्य मिशन योजना आखिर है क्या? ये योजना सामान्य व्यक्ति को किस प्रकार से लाभ पहुंचाएगा, इस संबंध में आज मैं पूरा विवरण इस योजना के बारे में देने वाला हूं कि किस प्रकार से आप स्वास्थ्य हेल्थ कार्ड बना सकते हैं। इस योजना के तहत सामान्य रूप से सभी व्यक्तियों के पास एक health id card होगा। यह पूरी तरह से डिजिटल होगा, जो आधार कार्ड की तरह होगा और उस पर एक यूनिक नंबर भी छपा होगा, एकदम बिल्कुल आधार कार्ड की तरह ही। तो हेल्थ कार्ड पे नंबर छपा होगा, उसी नंबर से व्यक्ति की पहचान होगी। इस देश में जितने भी पब्लिक हॉस्पिटल हैं, कम्युनिटी हॉस्पिटल, हेल्थ सेंटर हैं, ये सभी हॉस्पिटल के माध्यम से आप हेल्थ कार्ड बनवा सकते हैं या अथॉरिटी इनके पास रहेगी बनाने की। अब बात करते हैं कि इस कार्ड से सामान्य व्यक्ति को लाभ किस प्रकार से होगा। तो सबसे पहला लाभ है कि इसमें व्यक्ति को मोटी फाइल एक जगह से लेकर दूसरी जगह जाने से झंझट से छुटकारा मिल पाएगा, यानी उस health id card के द्वारा ही व्यक्ति अपना इलाज करा सकता है। कोई भी हॉस्पिटल या डॉक्टर उस व्यक्ति का health id card देखकर ही उसका इलाज करेगा और वो इलाज किस प्रकार से कैसा होगा वो health id card के माध्यम से ही। और इस health id card से यह भी लाभ होगा कि जो भी सरकारी योजना जिस व्यक्ति ने पूरा लाभ लिया हो, जिस जिस योजना का लाभ जिस व्यक्ति ने लिया हो, उसका सारा विवरण इस health id card में उपलब्ध होगा। अब बात करते हैं कि health id card कैसे बनेगा या इसमें बनाने के लिए कौन सी डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी या क्या-क्या प्रक्रिया है इसको बनाने के लिए। बात करें तो सबसे जो पहला पॉइंट आता है कि व्यक्ति का आधार कार्ड और मोबाइल नंबर सबसे महत्वपूर्ण है। आधार कार्ड और मोबाइल नंबर के द्वारा ही व्यक्ति का हेल्थ यूनिक id card बनेगा। किसके द्वारा संचालित होगा, इसके लिए सरकार ने यह घोषणा की है कि वह एक हेल्थ अथॉरिटी का निर्माण करेगी जो देश के प्रत्येक व्यक्ति की, यानी एक-एक व्यक्ति का डाटा उपलब्ध कराकर, यानी मोबाइल नंबर, आधार लेकर यूनिक health id card बनाने में सरकार का मदद करेगी। तो इस प्रकार से हम जान पाए कि इस हेल्थ यूनिक कार्ड से लाभ क्या होगा, यह किस प्रकार से बनेगा और इसका कितना बड़ा फायदा होने वाला है आने वाला समय में।